नमस्ते, Chuglibaz में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Tarzan girl की खबर। जी हाँ, बॉलीवुड में Tarzan girl के नाम से मशहूर KimiKatkar, नब्बे के दशक की चर्चित एक्ट्रेस, बला की खूबसूरत, बिंदास, कटीले नैन नक्श वाली किमी जब फिल्म इंडस्ट्री में उन्होंने लंबी पारी नहीं खेली, उन्होंने बहुत सारी फिल्में नहीं की उन्होंने, लेकिन फिर भी यादगार रही उनकी जो भी फिल्म उन्होंने की। शोहरत की बुलंदियों पर KimiKatkar ने फिल्म इंडस्ट्री से नाता तोड़ लिया और वो चली गई अपने अलग दुनिया में। तो उन्होंने कहा, उनका ये कहना था कि अमिताभ बच्चन के साथ जब उन्होंने काम कर लिया तो उनके लिए अब और बचा ही क्या है इंडस्ट्री में। मॉडलिंग से आई थी फिल्मी दुनिया में KimiKatkar, पत्थर दिल फिल्म से किया था डेब्यू और जबरदस्त अंदाज से दर्शकों के दिलों को पिघला दिया था। पचास फिल्मों में काम किया तकरीबन उन्होंने और असली पहचान उन्हें मिली film adventure of Tarzan film से। हेमंत बिरजे के साथ काफी बोल्ड सीन उन्होंने दिया था और इसकी वजह से रातों रात Tarzan girl के नाम से मशहूर हो गई थी और उन्हें काफी पसंद किया जाता था उनकी नैन नक्श पर और कहा जाता था कि बेहद खूबसूरत हैं वो। और उस वक्त के जो भी नौजवान थे उनके दिल धड़का करते थे KimiKatkar के लिए। इसके अलावा किमी को लोग आज भी अमिताभ बच्चन के साथ फिल्म हम की वजह से याद रखते हैं, जिसका गीत आज तक काफी पॉपुलर है। इस फिल्म में गीत था अमिताभ बच्चन और KimiKatkar पर फिल्माया गया था ये गीत। फिल्म का गाना जुम्मा चुम्मा दे दे जबरदस्त हिट था ये गाना, आज तक लोगों के जुबान पर चढ़ा है ये गाना। नब्बे के दशक के लोग इस गाने में खूब झूमे, लेकिन आज भी इस गाने की पॉपुलैरिटी उतनी ही है। हर गली नुक्कड़ पर उस वक्त ये गाना बजा करता था और इसके साथ ही KimiKatkar की पॉपुलैरिटी भी काफी बढ़ती गई। करियर के पीक पर जब वो पहुंची तो उन्होंने साल उन्नीस सौ बानवे में फिल्म मेकर और फोटोग्राफर शांतनु शौरी से शादी कर ली और बॉलीवुड को कह दिया अलविदा। इस फैसले से जो किमी ने ये फैसला लिया, इससे फैंस को निराशा तो हुई, लेकिन किमी को इससे कोई बड़ा मलाल नहीं हुआ। वो उनकी मर्जी थी, उन्होंने उस मर्जी पर अपना काम किया। साल दो हज़ार नौ में उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था, उसमें उन्होंने कहा, मुझे लगता है मैंने सही समय पर इंडस्ट्री छोड़ी थी। हम में अमित के साथ एक्टिंग करने के बाद मेरे पास और क्या बचा था करने के लिए। मैं सत्रह साल से मॉडलिंग कर रही थी, दस ग्यारह साल लगातार काम करने के लिए मुझे सेटल होना था। हर कोई हैरान था। हम के बाद मेरे पास अमित के साथ फिल्मों के ऑफर आने लगे थे, लेकिन जब मैंने शांतनु को हाँ कहा तो इस चैप्टर को बंद कर दिया। इनफैक्ट अपने इस फैसले की वजह से मुझे बहुत सारी साइनिंग अमाउंट लौटानी पड़ी थी। तो ये जो KimiKatkar ने फैसला लिया वो तो उनका अपना निजी फैसला था, लेकिन लोग आज भी उन्हें याद करते हैं। जो भी उन्होंने पचास के आसपास जो भी फिल्में की उनके लिए अब तक उन्हें याद किया जाता है। KimiKatkar की जोड़ी सिर्फ अमिताभ बच्चन के साथ ही नहीं बल्कि अनिल कपूर, गोविंदा के साथ भी खूब जमी थी।
दरिया दिल, जैसी करनी वैसी भरनी, सोने पे सुहागा, खून का कर्ज जैसी कई फिल्में उन्होंने की और उन्हें काफ़ी प्रसिद्धि भी मिली। क्या आप KimiKatkar के फ़ैन रहे हैं और कौन सी ऐसी फिल्म है जिसमें उनका काम आपको पसंद आया, हमें ज़रूर बताइएगा। और हमें ये भी बताइए कि बॉलीवुड की वो कौन सी हस्ती है जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं। हमें आप कमेंट करके बताइए, हम ज़रूर लाएंगे उनसे जुड़ी कोई ना कोई खबर आपके लिए। तब तक के लिए नमस्कार।